नमस्कार दोस्तों दोस्तों विटामिन b9 को folic acid और फॉलेट के नाम से भी जाना जाता है। विटामिन बी शरीर में मौजूद कार्बोहाइड्रेट को शरीर के लिए आवश्यक ग्लूकोज में बदलने का काम करता है, जिससे कि शरीर को ऊर्जा मिलती है। लिवर, त्वचा, बाल और आँखों के लिए विटामिन बी बेहद ही ज़रूरी होता है और ये तंत्रिका तंत्र को सुचारू रखने का भी काम करता है। आप विटामिन b9 को अपने आहार के द्वारा ले सकते हैं। vitamin b9 पानी की तरह तरल रूप में होता है। folic acid दिमाग के कार्य को ठीक करता है और इसके साथ ही साथ ये भावनात्मक मजबूती के लिए भी अहम भूमिका निभाता है। folic acid छोटे बच्चों, किशोरों और गर्भावस्था के दौरान भ्रूण के टिश्यूज़ और कोशिकाओं के निर्माण के लिए सहायक होता है और ये विटामिन बी ट्वेल्व की तरह काम करता है और शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण करके आयरन के स्तर को संतुलित करता है। विटामिन b9 जो है ये बी सिक्स, बी ट्वेल्व और अन्य पोषक तत्वों के साथ मिलकर रक्त में बनने वाले अमीनो एसिड होमोसिस्टीन के स्तर को नियंत्रित करता है और होमोसिस्टीन के उच्च स्तर से कई तरह के दिल के रोग होने का खतरा बना रहता है। विटामिन b9 यानी कि folic acid क्या है, ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी होता है, इसके क्या फ़ायदे होते हैं और ये किन स्रोतों और आहार से लिया जा सकता है, इसे रोज़ाना कितनी मात्रा में लेना ज़रूरी है और इसकी कमी से क्या-क्या लक्षण और नुकसान होते हैं, इनके बारे में आगे हम विस्तारपूर्वक जानेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम यही जानेंगे कि vitamin b9 लेने के फ़ायदे क्या होते हैं। तो दोस्तों vitamin b9 यानी कि folic acid कई तरह से शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है। ये खून में मौजूद लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण करता है और इसके साथ ही साथ folic acid को नियमित रूप से लेने पर आप कई तरह के रोगों से मुक्त रहते हैं। ये दिमाग के लिए भी उपयोगी होता है और इससे संबंधित कई रिसर्च की जा चुकी है, लेकिन इस विषय पर अभी और कार्य होना शेष है। folic acid से उम्र बढ़ने की वजह से सुनने की क्षमता कम होने की परेशानी को दूर किया जा सकता है और इसके अलावा ये मुख्य रूप से गर्भवती महिलाओं को फ़ायदा पहुंचाता है। folic acid से भ्रूण के बनने और जन्म से दिमाग और रीढ़ की हड्डी के विकारों को कम करने में मदद मिलती है और प्रेग्नेंट होने से करीब एक वर्ष पूर्व से महिला को folic acid का सेवन करना चाहिए। इससे गर्भ में बच्चे की मृत्यु के खतरे भी कम हो जाते हैं। डॉक्टर भी प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में महिलाओं को vitamin b9 यानी कि folic acid लेने की सलाह देते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि vitamin b9 युक्त कौन-कौन से आहार और स्रोत होते हैं। तो दोस्तों vitamin b9 की उपयोगिता के बारे में आप जान ही चुके हैं कि ये हमारे शरीर के लिए क्यों आवश्यक होता है। इसके साथ ही साथ आप इसके फ़ायदों से भी परिचित हो गए हैं। अब आपको हम बत-, ये बता रहे हैं कि किन प्राकृतिक चीज़ों के सेवन से आप आसानी से vitamin b9 को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों बात की जाए vitamin b9 युक्त खाद्य पदार्थों की, तो उनमें है गहरे हरे रंग की पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक और अन्य, कसूरी मेथी, एस्परेगस, अंकुरित अनाज, सरसों का साग, शलजम, चुकंदर, सोयाबीन। और बात की जाए vitamin b9 के कुछ अन्य स्रोतों की, तो उनमें है मांसाहार में लिवर का सेवन, सैल्मन फिश, साबुत अनाज, जड़ वाली सब्जियां, गेहूं, राजमा, सभी दालें, सेम, एवोकाडो, संतरे का रस और दूध। इसके अलावा विटामिन b9 को मल्टीविटामिन गोलियों के द्वारा भी लिया जा सकता है। बच्चों के लिए इसको चबाने वाली गोलियों और तरल के रूप में भी बनाया गया है और ये विभिन्न रूपों में उपलब्ध हैं, जैसे कि गोलियां और जेल वगैरह। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि folic acid यानी कि विटामिन b9 को रोज़ाना कितनी मात्रा में लेना चाहिए। तो दोस्तों सभी को अपने आहार में folic acid वाले खाद्य पदार्थों को ज़रूर शामिल करना चाहिए। हर आयु वर्गों के लिए इसकी निश्चित मात्रा बताई गई है और आपको folic acid लेने से पूर्व अपने डॉक्टर से इसकी मात्रा पर बात कर लेनी चाहिए। तो दोस्तों विशेषज्ञों के द्वारा इसकी मात्रा को निर्धारित किया गया है, जैसे कि जीरो से छः माह के नवजात शिशु के लिए जीरो दशमलव जीरो पैंसठ मिलीग्राम, सात से बारह माह के शिशु के लिए जीरो दशमलव जीरो आठ मिलीग्राम, एक से तीन साल के बच्चे के लिए जीरो दशमलव पंद्रह मिलीग्राम, चार से आठ साल के लिए जीरो दशमलव दो मिलीग्राम, नौ से तेरह साल जीरो दशमलव तीन मिलीग्राम, चौदह से अठारह साल जीरो दशमलव चार मिलीग्राम, उन्नीस वर्ष और उससे अधिक के पुरुषों के लिए जीरो दशमलव चार मिलीग्राम और उन्नीस वर्ष और अधिक महिलाओं के लिए जीरो दशमलव चार मिलीग्राम, गर्भवती महिलाओं के लिए जीरो दशमलव छः मिलीग्राम और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए जीरो दशमलव पाँच मिलीग्राम। folic acid को उच्च मात्रा में लेने से विटामिन बी ट्वेल्व की कमी को भी पूरा किया जा सकता है। दिल के रोग से पीड़ित व्यक्ति डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही folic acid को लेना शुरू करें। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि folic acid की कमी के क्या-क्या लक्षण और नुकसान होते हैं। तो दोस्तों folic acid की कमी तब होती है जब किसी नवजात शिशु को गर्भ में पूर्ण विटामिन नहीं मिल पाता। folic acid की अपर्याप्त मात्रा से बच्चे को जन्म से ही रीढ़ की हड्डी के रोग होने की संभावनाएं रहती हैं। इसके अलावा तंत्रिका तंत्र के गंभीर रोग भी हो सकते हैं। तो दोस्तों बात की जाए folic acid की कमी के कुछ लक्षणों की, तो उनमें है थकान होना, कमज़ोरी महसूस होना, मुंह में घाव होना, सोचने और याद रखने में मुश्किल होना, चिड़चिड़ा स्वभाव होना, भूख में कमी होना और वज़न घटना। और बात की जाए दोस्तों कि folic acid की कमी से क्या-क्या नुकसान होते हैं, तो उसमें है मुहासे होना, होठ फटना, होठों के किनारों की त्वचा सूख कर घाव हो जाना, मुंह में छाले होना, थकान होना या फिर जी मिचलाना। और बात की जाए कि लंबे समय तक अगर folic acid की कमी है तो उनसे कौन से रोग होते हैं, तो उससे होता है हाई बीपी, अल्जाइमर रोग, एनीमिया, गर्भाशय ग्रीवा का कैंसर, मलाशय और आंतों के कैंसर का खतरा और ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हड्डियों की कमजोरी। folic acid की कमी के कारण एनीमिया होने की स्थिति में आप दवा के रूप में folic acid को लेकर इसकी कमी को पूरा कर सकते हैं और एक बार folic acid का स्तर सामान्य हो जाने पर आपकी रक्त कोशिकाएं सुचारू रूप से कार्य करना शुरू कर देती है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि विटामिन b9 अधिक मात्रा में लेने से क्या नुकसान होते हैं। तो दोस्तों vitamin b9 की अधिक मात्रा लेने से किसी तरह का कोई दुष्प्रभाव नहीं देखा जाता। कुछ दुर्लभ मामलों में इससे पेट में खराबी हो सकती है। अधिक मात्रा में vitamin b9 लेना किसी तरह की समस्या का कारण इसलिए नहीं बनता क्योंकि ये तरल रूप में होता है और शरीर में इसकी अधिकता होने पर ये मूत्र के साथ बाहर निकल जाता है।
तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.